हेलो गाईज, फैक्ट रिपोर्ट में आपका स्वागत है आज हम जानेगे यामाह के एक पावरफुल स्कूटर के बारे में जिसका नाम है T-Mac यामाह लेकर आ रहा है एक नए अग्रेसिव लुक में धाकड स्कूटर TFT स्क्रिन और अपडेटेड फीचर से सब को चटाएगा धूल स्कूटर सेगमेंट में यामाह ने अपडेटेड टीमैक्स स्कूटर को लौँच कर दिया है कमपनी ने इस स्कूटर को बहतर बनाने के लिए हाई टेक टेकनोलोजी का इस्तमाल किया है जिससे स्कूटर सेगमेंट में कोई दूसरी कमपनी टीमैक्स स्कूटर के आसपास भी नहीं पहुंचती है टीमैक्स में बहतर फ्रंट एंड फील और रेयर डिपिंग के लिए रीडिजाइन देखने को मिल जाता है इसी स्कूटर के टायरो में 262mm फ्रंट डिस्क और ABS के साथ 282mm बैक डिस्क ब्रेक देखने को मिल जाते हैं इसी स्कूटर का डिजाइन सूपर स्पोर्ट लुक में है इसके आगे की तरफ एरो डाइनमिक डिजाइन दिया गया है ये काफी अग्रेसिव नजर आता है टीमेक्स स्कूटर में काफी कॉंपेक्टिबल बोडी दी गई है इसके फीचर्स की बात कहरे तो इसमें आपको अपडेटेड वील और सस्पेंशन देखने को मिलेगा और एक बड़ी विंड स्क्रीन फुल कलर सेवन इच कनेक्टेड इंस्ट्रुमेंट से लेस है इस्पोर्ट हैंडलिंग प्रोफोर्मेंस इस्पोर्ट के साथ साथ फुल मैप गार्णिंग नैविगेशन भी देखने को मिलेगा और इसमें नए फुल कलर 7 इंच TFT स्क्रीन के साथ-साथ एनलोग और मोनोक्रॉम जैसे फीचर्स को शामिल किया गया है इंजन की बात करें तो यामहा TMAX स्पोर्ट में 560cc पैरलर टुइन इंजन देखने को मिलेगा ये इंजन 47BHP की पावर और 55.7NM का P-TROC जनरेट करता है जिसके साथ ये 160 किलोमीटर प्रतिघंटा की टॉप स्पीड पकड़ सकता है तो आज के लिए सिर्फ इतना गाईज आने वाले नई अपडेट्स और उनकी जानकारी जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में थैंक यू